आज की वीडियो में मैं आपके लिक नया फ्लेवर लेकाल यूma er यह है केसर पिस्था बहुत ही अच्छी इसकी खुश्च भू आ रही है जिस तरीके से रस्मलाई एक कि आती है उसी तरीके से केसर पिस्था के में खुश्च भूँ आ रही है इसका जो weight है यह मैं आपको इसका weight बताती हूं कि बेक होने के बाद इसका weight कितना है इसका जो weight आया है यह है 488 ग्राम यह मैं आपको किस तरीके से दिखाऊं कि आपको दिखाई दे यह देखिए लाइक की वज़े से इसको दिखनी पार है यह 488 ग्राम इसका weight है और अभी यह हलका सा गरम है पर मैं इसको आपको कट करके दिखाते हूं कि अंदर से कैसा बेक हुआ है यहां पर मैं जो भी इंग्रीडेंट लेने वाली हूं मैं आपको मेजर के साथ बताऊंगी हमेशा बाउल रखने के बाद इसको आउन करें वरना बाउल का weight भी मेजर हो जाएगा मैं लेने वाली हूं वान कप प्लस वान फोर्थ कप और इसका जो मेजरमेंट है यह है 163 ग्राम या आपको हो सकता है आपको लाइट की वज़े से यह ना दिख रहा हूं तो इसका weight जो है यह 163 ग्राम है next इसमें मैं डाल रही हूं half cup powder sugar और इसका जो मेजरमेंट है यह है 88 ग्राम आप 88-90 कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग 1 टीएसपी मैंने full इसमें भर के लिया है baking powder जिसका मेजरमेंट आया है 5 ग्राम half teaspoon half teaspoon इसमें मैंने डाला है baking soda इसको अब हम कर लेंगे थोड़ा mix यहां पर अब हम मेजर करेंगे वेट इंग्रीडियंट यहां पर मैंने थ्री फोड़ कप मिल्क लिया है जो आपका वन कप है उसका हाफ और थोड़ा सा और उपर यह हो जाएगा थ्री फोड़ और यह फिर अगर आप अलग कप से रापना चाहते हैं तो वन कप यहां पर फोड़ कप आप तीन बार डालें तो यहां मैंने हलका सा गुर्गुरा दूद लिया है और इसमें मैं मिलाने वाली हूं वन एंड हाफ टीएसपी वेनेगर और इसको हम 10 सेकिंड के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे इस वेट इंग्रीडियंट में सॉरी ड्रा इंग्रीडियंट में मैं मिलाने वाली हूं वन फोर्थ कप रूम टेंप्रेचर का कंडेंस मिल्क अगर आपने कंडेंस मिल्क फ्रिज में रखा हो तो यह केक बनाने से एक सब्सक्राइम हने नहीं वेटिंडा और यह पता प्रेचर के दूर सभी थोड़ेंस में मिलाने वाली हूं इस ड्रा इंग्रीडियन में इसको पहले चम्मच से अच्छे से मिक्स कर ले और इसको अब में इलेक्ट्रिक बीटर से या फिर आप हैंड विस्क का यूज भी कर सकते हैं उससे भी इसको मिक्स कर सकते हैं इसको हमें तब तक फेटता है कि हमारे सारे जो इंग्रीडियन्ट है वो अच्छे से मिक्स हो जाए आपस में तो यह देखिए हमारा जो यह बैटर है यह मिक्स हो चुका है नेस्ट इसमें मैं एड करूंगी ओल ओल हमेशा कोशिश करें केक में लास्ट में मिक्स करें वरना ओल जो है वो केक को फूलने से रोकता है अगर अब उसको पहले ही अगर मिक्स कर लेंगे तो इसमें मैं वन फोर्ट कप मिलाने वाली हूँ ओल साथी यह हमारा केसर पिस्ता केक है तो इसका जो एसेंस है वो मैं मिलाने वाली हूँ थोड़ा सा मिक्स करके यहां मैंने यह लोकल ब्रेंड का ही केसर एसेंस लिया है हाफ टीएसपी मैंने इसमें डाला है केसर एसेंस और साथ ही इसमें मैं ओसरो का डालने वाली हूँ यह पिस्ता मिल्क एसेंस यह वाला जो एसेंस है यह इसके ग्रीन कलर के साथ है अगर आप केसर पिस्ता केक बनाना चाहते हैं येलो कलर में उसको ग्रीन कलर नहीं देना चाहते हैं तो आप ऐसा पिस्ता एसेंस खरीदें जिसमें कलर मिक्स ना हो इसलिए मैं यहां पर सिफ कुछ ड्रॉप सी डालने वाली हूँ पिस्ता एसेंस के और इसको हम एक बार फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहां आप देख सकते हैं जो केक कक कालर है वो लाइट क्रीन आया है अगर आप इस चलता है कि आप लाइट क्रीन में इसका बनाए जो sponge है तो आप रहने दे या फिर आप इसको थोड़ा से yellowish color देना चाहते हैं तो इसमें हलका से yellow color mix कर दे मैं इसमें कुछ drops yellow color के डाल रही हूँ आप इसमें ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर आप yellow sponge बनाएं सिर्फ keser essence के साथ तो filling में आप green color दे सकते हैं जो filling में पिस्ता का essence भी add कर सकते हैं या फिर आप sponge green बनाएं और जब इसकी filling करें cream के साथ तो आप उसमें केसर और उसका yellow color डाल सकते हैं तो यह देखें अब इसका color थोड़ा अच्छा आ रहा है थोड़ा yellowish में इसको अच्छे से light होने तक mix करें तो यहां पर हमारे जो बैटर है वो बनके ready है इसको मैं डालूंगी 6 इंच के टिन में तो यहां पर मैंने यह 6 इंच का जो टिन है उसको घी से grease किया है और मैदे से dust करके ready कर लिया यहां पर जो पूरा बैटर है उसको अच्छे से mix कर लें कभी भी अपने के बैटर को लेफ्ट राइट ना फेटे हमेशा एक डारेक्शन में ही फेटे ताकि उसमें बबल्स ना आए और इसको अब हम डालेंगे हमारे केक टेन में अगर आप इस केक में ओरिजिनल केसर यूज करना चाते हैं तो थोड़ा सा गुनगुला दूद करके उसमें केसर की कुछ जो रेशे है वो डाल दें 10-15 मिनट के लिए उसको उसमें सोक होने दे वो कलर अपना छोड़ देगा और थोड़ा सा टेस्ट भी और वो आप इस बैटर में मिलाएं जब आप दूद फारते हैं उस दूद में ना मिलाएं आप अपना केसर इसको मैं यहाँ टैप करूए हमेशा आपने टिन को नीचे कुछ मैट या तौवल बिचा के टैप करें ताकि जो आपका टिन है उसमें टेंट ना पड़े और जब तक मैं यह बैटर रेडी कर रही थी ओवन को मैंने 180 डिग्री पे 15 मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए रखा था नीचे की कोईल अउन है, उपर की कोईल अउन नहीं है उपर की कोईल मैं इसलों नहीं किये, जब हम यह केक बेग करेंगे तो उपर से मुझे डोम शेप या crank क्रैक नहीं चाहिए फ्लैट सर्फेस में हमारा केक बेक हो इसलिए हम इसको लोवर कॉइल है उसमें बेक करेंगे और केक के टिन को मैं डालूँगी मिडल रैक में मेरे ओवन का साइज बड़ा है इसलिए इसको हो सकता है 30 से 35 मिनट लग जाए बेक होने में अगर जिनका ओवन 28 लीटर तक है हो सकता है उनका केक 25 मिनट में भी बेक हो जाए तो आप 20 और 25 मिनट के बाद अपने केक पे एक बार नजर डालें टूथपिक डाल के चेक कर ले कि मैं आपका या बेक हो घाल मैं आपको दिखाती गेक बेक हो जाने के बाद तो यह देखिए कर का जो सपन्ज बेक हुआ है कितने अच्छे उसकी जाली आई ला इफिया इसको दवारे हुए निये वापस अपने शेप में आ जा रहा है को की इसको 35 से 40 मिनट लगे चाजतीं!